नमस्कार, मैं शिवानी, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है तेरह सितंबर। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शहर की तर्ज पर बिहार के गांवों में बनाए जा रहे हैं जिम और पार्क। डायल एक सौ बारह सेवा का राज्य भर में विस्तार करने की कवायद की गई तेज। Bihar मॉडल पर देश में हो रहा है एन एच का रखरखाव। जमीन अधिग्रहण की धीमी रफ्तार की वजह से फंसी है ये पैंतालीस परियोजनाएं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस के लिए टीम इंडिया का हुआ ऐलान। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार की अब तक की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। इंडियन नेवी ने अप्रेंटिस के दो सौ तीस रिक्तियों के लिए निकाली भर्ती अधिसूचना। इंडियन नेवी ने विभिन्न ट्रेड में अप्रेंटिस के कुल मिलाकर दो सौ तीस रिक्तियों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात की जाए तो आवेदक को मैट्रिक पचास प्रतिशत अंकों के साथ पास होने के साथ ही संबंधित ट्रेड में पैंसठ प्रतिशत अंकों के साथ I T I पास होना जरूरी है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार इस वैकेंसी नोटिस से जुड़ी हुई समस्त जरूरी जानकारी और आवेदन करने के लिए इस वीडियो के इसी पेज पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वेब लिंक पर जरूर क्लिक करें। आवेदन करने की अंतिम तारीख तेईस सितंबर दो हज़ार बाईस तक है। विस्तृत जानकारी के लिए आप official website W W W dot join Indian navy dot G O V dot in पर जाकर चेक कर सकते हैं। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे जुब्बा सहनी पार्क की। बिहार में कई दर्शनीय, ऐतिहासिक और तीर्थ स्थल मौजूद हैं जो कि आपके बिहार पर्यटन को यादगार बना सकते हैं। उन्हीं में से एक है Muzaffarpur जिला स्थित जुब्बा सहनी पार्क। जुब्बा सहनी पार्क बिहार का एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है। यह पार्क Muzaffarpur में स्थित है और प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी जुब्बा सहनी के नाम पर ही इस पार्क का नाम रखा गया है। यह क्षेत्र का सबसे बड़ा पार्क है और स्थानीय अधिकारियों द्वारा अच्छी तरह से यहाँ रख रखाव किया गया है। इसका हरा भरा परिवेश और घास का एक मैनिक्योर लॉन इसे बिहार का बेहद खास पर्यटक स्थल के तौर पर उजागर करता है। इस पार्क में बड़े पैमाने पर पर्यटक आते हैं। गर्मी हो या पतझड़, लोग इस पार्क में आने से नहीं चूकते। यह बच्चों के साथ और फैमिली के साथ सैर करने के लिए उपयुक्त जगह है। शहर की तर्ज पर बिहार के गांव में बनाए जा रहे हैं जिम और पार्क। अब बिहार के गांव भी शहर की तरह दिखेंगे। जी हां, गांव में शहरों जैसी सुविधा उपलब्ध कराने की राह में मनरेगा योजना के तहत ओपन जिम और बास्केटबॉल मैदान बनाए जाएंगे। इसका शुभारंभ इसी साल नवंबर में patna जिला में कर दिया जाएगा। मालूम हो कि बिहार के दरभंगा और purnea के कुछ प्रखंडों में पार्क, जिम, बास्केटबॉल मैदान आदि बनाए गए हैं। इसी तर्ज पर राजधानी patna के भी करीब तेईस प्रखंडों में फिलहाल यह व्यवस्था दी जाएगी। इसके लिए मनरेगा और पंद्रहवें वित्त आयोग से योजनाएं चयनित की जाएंगी। आपको बताते चले कि purnea और दरभंगा के बाद patna प्रदेश का ऐसा तीसरा जिला होगा जहां के गांव में जिम और पार्क की सुविधाएं होंगी।
मुख्यमंत्री ने जनता दरबार में उनसठ फरियादियों की सुनी फरियाद। बीते दिन सितंबर महीने के दूसरे सोमवार को मुख्यमंत्री का जनता दरबार लगा। इस दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीते दिन करीब उनसठ फरियादियों की फरियाद सुनी। बीते दिन मुख्यमंत्री ने जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम में सामान्य प्रशासन विभाग, स्वास्थ्य विभाग, शिक्षा विभाग, समाज कल्याण विभाग, पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, वित्त विभाग, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग, अल्पसंख्यक कल्याण विभाग, विज्ञान एवं प्रावैधिकी विभाग, सूचना प्रावैधिकी विभाग, कला संस्कृति एवं युवा विभाग, श्रम संसाधन विभाग तथा आपदा प्रबंधन विभाग से संबंधित मामलों पर सुनवाई की। इस दौरान supaul जिला से आए एक युवक ने मुख्यमंत्री से गुहार लगाते हुए कहा कि मेरे पिताजी शिक्षक चौदह साल पहले लापता हो गए थे, जिनका अब तक कोई सुराग नहीं मिला है। मुख्यमंत्री ने संबंधित विभाग को समुचित कार्रवाई करने का निर्देश दिया। साथ ही Muzaffarpur जिला से आए एक युवक ने मुख्यमंत्री से गुहार लगाते हुए कहा कि अनुसूचित जाति की जगह आंगनबाड़ी में अति पिछड़ा समुदाय से बहाली कर दी गई है। मुख्यमंत्री ने समाज कल्याण विभाग को समुचित कार्रवाई करने का निर्देश दिया। बिहार मॉडल पर देश में हो रहा है एन एच का रखरखाव। नेशनल हाईवे के मेंटेनेंस का तरीका अब बिहार की तर्ज पर पूरे देश में लागू होगा। जी हां, आपको बता दें कि एन एच यानी राष्ट्रीय उच्च पथ के रखरखाव में अब बिहार के रोड सेक्टर में वर्षों से चल रहे मॉडल की तर्ज पर काम शुरू होगा। आपको यह भी बताते चलें कि पिछले दिनों बेंगलोर में एन एच के रखरखाव और निर्माण की नई तकनीक पर हुए मंथन में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने तत्पर ऐप को लॉन्च किया। इस ऐप के जो कंटेंट हैं वह बिहार में कई वर्षों से लागू रोड मेंटेनेंस पॉलिसी के कंटेंट के आधार पर हैं। और इसी के साथ आपको बताते चले कि बिहार में पथ निर्माण विभाग ने सड़कों के रखरखाव के लिए सड़कों की मॉनिटरिंग कर रहे सेल को सड़क की तस्वीर नियमित रूप से आ रही है। पहले अक्षांश और देशांतर के साथ तस्वीर आ रही, इसलिए फर्जीवाड़े का कोई स्कोप नहीं बचता। Bihari पहचान में आज हम बात करेंगे बिंदेश्वर पाठक की। बिहार के vaishali जिले के हाजीपुर में जन्मे डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक एक भारतीय समाजशास्त्री और सामाजिक उद्यमी हैं। उन्होंने सुलभ इंटरनेशनल की स्थापना की। श्री पाठक का कार्य स्वच्छता और स्वास्थ्य के क्षेत्र में अग्रणी माना जाता है। इनके द्वारा किए गए कार्यों की सराहना राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर की जाती है। बिंदेश्वर पाठक ने अपने पी एच डी का अध्ययन क्षेत्र भंगी मुक्ति और स्वच्छता के लिए सर्वसुलभ संसाधन जैसे विषय को चुना और इस दिशा में गहन शोध भी किया। इन्होंने सुलभ शौचालयों से निकलने वाले अपशिष्ट का खाद के रूप में प्रयोग को भी प्रोत्साहित किया। पाठक को भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सन दो हज़ार तीन में बिंदेश्वर का पाठक का नाम विश्व के पाँच सौ उत्कृष्ट सामाजिक कार्य करने वाले व्यक्तियों की सूची में प्रकाशित किया गया था। बिंदेश्वर पाठक को एनर्जी ग्लोबल पुरस्कार भी मिला। उन्हें इंदिरा गांधी पुरस्कार, स्टॉकहोम वाटर पुरस्कार इत्यादि सहित अनेक पुरस्कारों द्वारा सम्मानित किया गया है।
डायल एक सौ बारह सेवा का राज्य भर में विस्तार करने की कवायद की गई तेज। आपातकाल में मदद के लिए जारी किए गए डायल एक सौ बारह की सुविधा का राज्य भर में विस्तार करने की कवायद तेज कर दी गई है। गृह विभाग ने emergency response support system E R S S परियोजना के दूसरे चरण के लिए D G P S के सिंघल से प्रस्ताव भेजने को कहा है। माना जा रहा है कि प्रस्ताव मिलने के बाद जरूरी कार्रवाई शुरू कर दी जाएगी। मालूम हो कि बीते जुलाई महीने में मुख्यमंत्री ने इस सेवा का शुभारंभ किया था। हालांकि पहले चरण में यह सेवा राजधानी patna के अलावा राज्य के जिला मुख्यालयों तक ही सीमित है। दूसरे चरण में इसका विस्तार अन्य शहरों के साथ ही राज्य के सभी हिस्सों तक करना है। दिसंबर तक दूसरे चरण का कार्य पूरा होने की उम्मीद है। गृह विभाग ने पुलिस मुख्यालय से ई आर एस एस परियोजना के दूसरे चरण के लिए जल्द प्रस्ताव भेजने को कहा है। कृषि मंत्री ने अपने विभाग के अधिकारियों में निकाली ये बड़ी खामी। महागठबंधन सरकार के कृषि मंत्री सुधाकर सिंह ने कृषि अधिकारियों को चेतावनी दी है कि गलत रिपोर्ट ना दें। दरअसल कृषि मंत्री चांद चौक पर संघर्ष समिति एवं महागठबंधन द्वारा आयोजित अभिनंदन समारोह सह स्वागत सभा में बतौर मुख्य अतिथि सभा को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान सुधाकर सिंह ने अधिकारियों को चेतावनी देते हुए कहा कि अधिकारी गलत आंकड़ों का खेल बंद करें। कृषि मंत्री ने कहा कि Jamui और munger जिले में एकदम सूखा पड़ा है, लेकिन रिपोर्ट की जा रही है कि वहां kaimur से भी अच्छा पानी हुआ है, फसल लहलहा रही है। इस पर सुधाकर सिंह ने अधिकारियों को आगाह किया है कि झूठी रिपोर्ट करने की आदत में सुधार लाएं, नहीं तो कार्रवाई की जाएगी। साथ ही सुधाकर सिंह ने कहा कि किसानों के लिए बीज से लेकर बाजार तक में व्याप्त खामियों को दूर किया जाएगा, बदलाव की व्यवस्था की जा रही है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस के लिए टीम इंडिया का हुआ ऐलान। बीते दिन सोमवार बारह सितंबर को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बी सी सी आई ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस मेगा इवेंट के लिए भारतीय टीम की घोषणा की, जिसमें पंद्रह सदस्यीय टीम का चयन किया। ऑस्ट्रेलिया में होने वाले मल्टी नेशन टूर्नामेंट में टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा और उप कप्तान के एल राहुल होंगे। मेन टीम में तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी को जगह नहीं मिली है। मोहम्मद शमी तथा दीपक चाहर को रिजर्व खिलाड़ी के रूप में टीम में चुना गया है। इसके अलावा श्रेयस अय्यर और रवि बिश्नोई को भी रिजर्व खिलाड़ी के रूप में टीम में शामिल किया गया है। चोटिल Ravindra Jadeja T twenty world cup की फाइनल फिफ्टी का हिस्सा नहीं है। वहीं बुमराह और हर्षल पटेल की टीम में वापसी हुई है। और इसी के साथ टीम इंडिया के स्क्वाड कुछ इस प्रकार है। रोहित शर्मा कप्तान, के एल राहुल उप कप्तान, Virat Kohli, Suryakumar Yadav, Deepak Hooda, Rishabh Pant wicket keeper, Dinesh Karthik wicket keeper, Hardik Pandya, R Ashwin, Yuzvendra Chahal, Axar Patel, Jasprit Bumrah, Bhuvneshwar Kumar, Harshal Patel और अर्शदीप सिंह। डी आई जी और एस पी साइबर के सैकड़ों पद किए जाएंगे सृजित। जितनी तेजी से हम लोग डिजिटलाइजेशन की ओर बढ़ रहे हैं, उतनी ही तेजी से साइबर अपराध में भी बढ़ोतरी हो रही है। हालांकि इस पर शिकंजा कसने के लिए प्रशासन जोर लगा रही है। इसी कड़ी में साइबर क्राइम के बढ़ते मामलों को देखते हुए गृह विभाग ने साइबर क्राइम की घटनाओं की रोकथाम के लिए बड़े पैमाने पर पदों का सृजन किया है। आर्थिक अपराध इकाई के अधीन डी आई जी के अलावा एस पी के भी दो पद बनाए गए हैं। इसके लिए राज्य भर में कुल चार सौ पाँच नए पद सृजित किए जाएंगे।
रेलवे ग्रुप डी भर्ती सी बी टी परीक्षा फेज फोर की सिटी इंटीमेशन स्लिप हुई जारी। आर आर बी ग्रुप डी भर्ती की फेज फोर की परीक्षा का इंतजार कर रहे अभ्यर्थियों के लिए आवश्यक सूचना है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने आर आर बी ग्रुप डी भर्ती की फेज फोर परीक्षा के लिए सिटी इंटीमेशन स्लिप जारी कर दिया है। रेलवे ग्रुप डी पे लेवल एक के पदों पर चल रही परीक्षा में भाग लेने वाले अभ्यर्थी अपने परीक्षा केंद्र के शहर की इंटीमेशन स्लिप अब website W W dot R R B C D G dot G O V dot in या संबंधित रेलवे की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको बताते चले कि आर आर बी ग्रुप डी की चौथे चरण की परीक्षा उन्नीस सितंबर से सात अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक आयोजित की जाएगी। रेलवे भर्ती बोर्ड ने कहा है कि आर आर बी ग्रुप डी भर्ती परीक्षा के आगे के चरणों का शेड्यूल बाद में सही समय पर जारी कर दिया जाएगा। बिग बॉस सोलह में सलमान के साथ नजर आ सकती हैं Bhojpuri singer Nisha. Reality show Bigg Boss का सोलहवां सीजन जल्द ही शुरू होने वाला है, जिसका प्रोमो हाल ही में रिलीज किया गया है। प्रोमो देखकर लग रहा है कि इस बार बिग बॉस सोलह काफी दिलचस्प होने वाला है। रियलिटी शो के मेकर्स ने इसकी तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। शो में हिस्सा लेने के लिए कई संभावित सेलेब्स के नाम भी अब तक सामने आ चुके हैं। इन संभावित सेलेब्स में भोजपुरी सिनेमा की लोकप्रिय सिंगर निशा पांडे का नाम भी शामिल है। मीडिया में ये खबरें जोरों से चल रही है कि सलमान खान के चर्चित रियलिटी शो बिग बॉस सोलह में हिस्सा लेने के लिए भोजपुरी सिंगर और एक्ट्रेस निशा पांडे को कथित तौर पर संपर्क किया गया है। जमीन अधिग्रहण की धीमी रफ्तार की वजह से फंसी है ये पैंतालीस परियोजनाएं। बिहार में जमीन अधिग्रहण की रफ्तार धीमी पड़ने की वजह से तकरीबन पैंतालीस परियोजनाओं का काम धीमा हो गया है। इन परियोजनाओं में एन एच व सड़क से जुड़ी बत्तीस, रेल से जुड़ी दस और पाँच से छह अन्य परियोजनाएं शामिल हैं। यही वजह है कि राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री आलोक मेहता ने जमीन अधिग्रहण की रफ्तार में तेजी लाने के लिए संबंधित जिलों को आवश्यक निर्देश जारी किया है। साथ ही भूमि सुधार मंत्री ने बीते दिन बैठक कर इस मामले में कहा कि जिन स्थानों पर जमीन अधिग्रहण में किसी तरह का विवाद है या स्थानीय लोग विरोध कर रहे हैं तो उसे जिला भू अर्जन पदाधिकारी या सक्षम पदाधिकारी भूमि अर्जन के स्तर पर जल्द निपटाया जाए। मानसिक स्वास्थ्य के मामले में हाई कोर्ट ने बिहार सरकार से कार्रवाई का मांगा ब्यौरा। राज्य में मानसिक स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाओं से संबंधित मामले पर पटना हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही है। इस बीच बीते दिन मानसिक स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाओं से संबंधित मामले पर पटना हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने आकांक्षा मालवीय की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि राज्य सरकार को की गई कार्रवाई का ब्यौरा देने के लिए दो सप्ताह यानी अगले सत्ताईस सितंबर तक का मोहलत दिया है। कोर्ट ने पिछली सुनवाई में याचिकाकर्ता को राज्य में मानसिक स्वास्थ्य सेवा में क्या कमियों के संबंध में ब्यौरा देने को कहा था, साथ ही इसमें सुधारने के उपाय पर सलाह देने को कहा था। याचिकाकर्ता का कहना है कि राज्य में मानसिक रोग के अध्ययन और इलाज के लिए कॉलेज नहीं है।
निखिल मंडल के इस्तीफे पर भाजपा का तंज। निखिल मंडल द्वारा जदयू प्रवक्ता पद से इस्तीफा देने के बाद अब भारतीय जनता पार्टी ओ बी सी मोर्चा के राष्ट्रीय महासचिव निखिल आनंद ने इस पर बड़ी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने निखिल मंडल के ट्वीट पर रिप्लाई करते हुए लिखा कि राजनीतिक सफलता के लिए किसी भी लाइन में लगकर किसी का भी झोला झंडा उठाने के बजाय संघर्ष करना पुरुषार्थ है। यही नहीं, उन्होंने दो और प्रवक्ताओं के नाम प्रोफेसर सुहेली मेहता, डॉक्टर अजय आलोक का जिक्र किया है। इसके आगे उन्होंने लिखा, क्या नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव और महागठबंधन को डिफेंड करने में जदयू के सबसे बेहतरीन प्रवक्ता भी असहज महसूस करने लगे हैं। आज इन जिलों में बारिश वज्रपात को लेकर येलो अलर्ट जारी। बिहार में मानसून अपने आखिरी वक्त में एक्टिव हो रखा है। इस बीच राजधानी पटना सहित राज्य के अन्य हिस्सों में बारिश का सिलसिला जारी है। मालूम हो कि बिहार में अब तक छत्तीस फीसदी तक कम बारिश दर्ज की गई है, लेकिन अगले पांच दिनों तक राज्य के कई हिस्सों में तेज बारिश होने का अनुमान लगाया गया है। वहीं आज के लिए मौसम विभाग ने चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि भभुआ, rohtas, औरंगाबाद, गया, nawada, भागलपुर, बांका और Jamui जिले के एक या दो स्थानों पर बारिश की संभावना है। राज्य के दक्षिणी भागों के जिलों में एक या दो स्थानों पर देर शाम भी बारिश की प्रबल संभावना है। इस मौसम को देखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम में अब होगा तीन गुना आवेदन। उद्योग स्थापित करने वालों के लिए अच्छी खबर है। राज्य सरकार ने प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम में अधिक से अधिक लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करने की कवायद तेज कर दी है। आपको बता दें कि अब इसमें निर्धारित लक्ष्य से तीन गुना लोगों को जोड़ने का लक्ष्य रखा गया है। पहले यह सीमा दो गुनी थी, लेकिन अब उद्योग विभाग ने दो गुना की जगह तीन गुना आवेदन बैंकों को भेजना शुरू किया है। विभाग का मानना है कि इससे अधिक लोग चयन प्रक्रिया में शामिल हो सकेंगे। आपको बताते चले कि इस योजना के तहत अपना खुद का उद्योग रोजगार शुरू करने के लिए केंद्र सरकार की तरफ से दस लाख से लेकर पच्चीस लाख तक के लोन प्रदान किए जाते हैं। इसके लिए आवेदन करना बहुत ही आसान है। योग्य उम्मीदवार आधिकारिक website K V I C online dot G O V dot in पर विजिट करें। यहाँ P M E G P की ऑप्शन पर क्लिक कर खाली विवरणी को भर के सबमिट करें। सुखाड़ पर शुरू हुई सियासत, सरकार कर रही दोहरा व्यवहार। दोधारी तलवार पर खड़े बिहार के सूखे और बाढ़ पर सियासत शुरू हो गई है। दरअसल बीते दिनों रविवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार राज्य में सूखे को लेकर दौरा किया। पिछले महीने भी उन्होंने प्रदेश में सूखे का जायजा लिया, लेकिन भाजपा का मानना है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भाजपा के सांसदों और विधायकों के क्षेत्र के साथ दोहरा व्यवहार कर रहे हैं। इस पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा कि नीतीश सरकार दुर्भावनाओं से ग्रसित होकर काम कर रही है। दरअसल बेगूसराय में अड़तालीस प्रतिशत से भी कम बारिश हुई है। बेगूसराय में अठारह प्रखंड हैं जो सुखाड़ से प्रभावित हैं, लेकिन अधिकारियों ने दो प्रखंड को ही सुखाड़ ग्रसित घोषित किया है। इसी को लेकर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने नीतीश सरकार पर गंभीर आरोप लगाया है।
छोटे दल के नेता होने के बावजूद जनता नीतीश कुमार को मानती है उम्मीदवार। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बारे में शुरू से ही चर्चा होते आ रहा है कि गठबंधन की सरकार में सीटें चाहे जिसकी भी ज्यादा रहे, मुख्यमंत्री तो नीतीश कुमार ही बनेंगे, चाहे एन डी ए की सरकार हो या फिर महागठबंधन की। नीतीश कुमार के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बने रहने के सवाल पर अलग अलग लोगों के अलग अलग बयान आते रहे हैं। अब इस पर बीते दिन राजद के प्रदेश अध्यक्ष ने क्या कहा वो हम आपको बताते हैं। दरअसल बीते दिन पार्टी प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। इस दौरान उन्होंने नीतीश कुमार के प्रधानमंत्री उम्मीदवार को लेकर कहा कि बिहार में समाजवाद से जुड़े दल चाहे छोटे हिस्से के नीतीश जी हों या फिर बड़े हिस्से के तेजस्वी हों, बिहार की जनता मन बना चुकी है कि उम्मीदवार नीतीश जी होंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने किया वर्ल्ड डेयरी समिट दो हज़ार बाईस का शुभारंभ। बीते दिन सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्ल्ड डेयरी समिट दो हज़ार बाईस का उद्घाटन किया। उद्घाटन के दौरान पी एम मोदी ने कहा कि दुनिया भर में डेयरी सेक्टर दो फीसदी की रफ्तार से बढ़ रहा है, जबकि भारत में यह सेक्टर छह प्रतिशत की रफ्तार से बढ़ रहा है। उन्होंने इस सेक्टर में महिलाओं की भूमिका के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि डेयरी सेक्टर में काम करने वाले कुल वर्कफोर्स में चौहत्तर फीसद महिलाएं हैं। आपको बताते चले कि भले ही भारत दूध उत्पादन में नंबर वन बन गया है, लेकिन निर्यात में भी नंबर वन बनाने के लिए काफ़ी मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि उसमें हमारा देश काफ़ी पीछे है। डेयरी एनालॉग्स, प्लांट आधारित उत्पाद और मिलावट डेयरी उद्योग के लिए एक बड़ी चुनौती और खतरा बनकर उभरी है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष हेनरी कॉटन का जन्म अठारह सौ पैंतालीस को हुआ था। भारत की महिला क्रांतिकारी नगेंद्र बाला का जन्म उन्नीस सौ छब्बीस को हुआ था। प्रसिद्ध कवि एवं निबंधकार भगवत रावत का जन्म उन्नीस सौ उनचालीस को हुआ था। परमवीर चक्र सम्मानित भारतीय सैनिक मेजर रामास्वामी परमेश्वरन का जन्म उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था। भारतीय अभिनेत्री महिमा चौधरी का जन्म उन्नीस सौ तिहत्तर को हुआ था। भारत के इक्कीसवें मुख्य न्यायाधीश रंगनाथ मिश्रा का निधन दो हज़ार बारह को हुआ था। भारत के प्रसिद्ध क्रांतिकारी जतीन्द्र नाथ दास का निधन उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था। भारत के प्रसिद्ध कवि श्रीधर पाठक का निधन उन्नीस सौ अट्ठाईस को हुआ था। भारतीय हिंदी फिल्मों के मशहूर गीतकार शायर अनजान का निधन उन्नीस सौ संतानवे को हुआ था। उप प्रधानमंत्री वल्लभ भाई पटेल ने उन्नीस सौ अड़तालीस में सेना को हैदराबाद में घुसकर कार्रवाई करने और उसे भारतीय संघ के साथ एकीकृत करने का आदेश दिया। भारत के विश्वनाथन आनंद ने दो हज़ार को शेनियान में पहला फिडे शतरंज विश्व कप जीता और आज ही के दिन राष्ट्रीय गुलाब दिवस के तौर पर मनाया जाता है। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे एक परिवार एक नौकरी योजना के बारे में। सोशल मीडिया पर कई तरह की सूचनाएं वायरल होती हैं, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे एक परिवार एक नौकरी योजना के बारे में। दरअसल पी आई बी फैक्ट check ने अपने एक ट्वीट में कहा है कि एक यूट्यूब वीडियो में दावा किया जा रहा है कि केंद्र सरकार की एक परिवार एक नौकरी योजना के तहत हर परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी दी जाएगी। यह दावा फर्जी है। केंद्र सरकार द्वारा ऐसी कोई योजना नहीं चलाई जा रही है। कृपया इस तरह के वीडियो को शेयर ना करें।
व्हाट्सएप पर पुराने मैसेज को आसानी से ढूंढ पाएंगे आप। मेटा के स्वामित्व वाले social media messaging app WhatsApp आए दिन अपने यूजर्स के लिए खुद को अपडेट करता रहता है और नए नए फीचर्स लेकर आता है। इस बीच डब्ल्यू ए बेटा इंफॉर्मेशन की रिपोर्ट्स के अनुसार व्हाट्सएप पर एक नया फीचर आने वाला है, सर्च मैसेज बाय डेट। इसके जरिए यूजर्स डेट से पुराने मैसेज सर्च कर पाएंगे। रिपोर्ट में इस फीचर से संबंधित स्क्रीनशॉट भी शेयर किया गया है। व्हाट्सएप चैट में एक नया कैलेंडर आइकॉन जोड़ा जा सकता है। यह कैलेंडर कुछ इस तरह काम करेगा कि इसमें आप जो भी डेट डालेंगे उस डेट की कंप्लीट चैट आपको शो होने लगेगी। इस तरह यूजर्स के लिए चैट से पुराने मैसेजेस को सर्च करना आसान हो जाएगा। सहनी की मांग, बिहार को सूखाग्रस्त घोषित करे सरकार। विकासशील इंसान पार्टी प्रमुख और पूर्व मंत्री मुकेश सहनी ने बिहार को सूखाग्रस्त घोषित करने की मांग की है। दरअसल बीते दिन Nalanda के कई इलाकों का दौरा करने के बाद मुकेश सहनी ने बताया कि आंकड़ों को देखें तो बिहार के बाढ़ प्रभावित तीन जिलों supaul, अररिया और kishanganj को छोड़कर बाकी पैंतीस जिलों में बारिश सामान्य से काफी कम हुई है। मुकेश सहनी ने दावा करते हुए कहा कि वे राज्य का लगातार दौरा कर रहे हैं और जो स्थिति उभरी है उसमें भले सरकार पचासी फीसदी रोपनी का दावा कर रही हो, लेकिन चालीस प्रतिशत भी धान की फसल नहीं बचने वाली है। विजय कुमार सिन्हा का तेजस्वी यादव पर जुबानी हमला। बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा सरकार की कमियों को उजागर करने और उस पर हमला बोलने का एक भी मौका नहीं छोड़ते। इस बीच विजय कुमार सिन्हा ने नीतीश कुमार की तरफ से सभी विपक्षी नेताओं को एकजुट करने की मुहिम पर कहा कि सभी भ्रष्टाचारियों की जमात है। बीते दिन सोमवार को lakhisarai पहुंचे विजय कुमार सिन्हा ने कहा कि जब जब चुनाव आता है सभी भ्रष्टाचारी देश के राष्ट्रवादी और ईमानदार नेता नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक साथ जमा हो जाते हैं और समाजवाद का चोला ओढ़ लेते हैं। यही नहीं, डिप्टी सी एम तेजस्वी यादव पर जुबानी हमला बोलते हुए उन्होंने कहा कि सोने का चम्मच लेकर पैदा होने वाले गरीबों, पीड़ितों और दलितों का दर्द क्या समझेगा। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब में कमेंट सेक्शन में लिख कर दिया था। जिन्होंने पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है भवानी गुप्ता, अनिकेत कुमार चौधरी, अरुण कुमार, शंकर मुखिया, विजय कुमार मंडल, जयप्रकाश कुमार, दीपक कुमार पंडित, सादरे आलम, संजीत कुमार सुमन और नितेश मिश्रा, आनंद कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है कि आपके अनुसार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के इस टीम में किस खिलाड़ी को जगह देना चाहिए जो स्क्वाड से मिसिंग है? अपना जवाब है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही। बिहार की तमाम खबर के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।